वाहिगुर जी का खाल साब वाहिगुर जी की फते, दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ, हमारे देश की बेशरम मेडिया के बारे में, उस मेडिया के बारे में, जिसे कभी मनीपुर दिखाई नहीं देता, कभी जिसे रोड पर रुलता हुआ किसान दिखाई नहीं देता और बेशर्मी की हद देखिये किस तरह से सोनम वांग्चुक जैसा महान विद्वान लदाक की दर्ती पर पिछले 16-17 दिनों से किस तरह से पानी और नमक के सहारे अंचन पर बैठा हुआ है। उसे खुले आसमान के नीचे माइनस टेंपरेचर में नीचे सोते हुए सेंकुडों लोग दिखाईनी दे रहे। बड़ा दुख होता है कि हमारी मेडिया जो लोगतंतर का चौथा स्तंबानी जाती है उसकी हालत ऐसी हो गई है। लेकिन वो बोल चुके हैं, वो बूल चुके हैं इस बात को कि उस परमपिता परमात्माः उस अलला ताला की उस मालिक की उस वाहग्रू की सता हमेशान रहने वाली हैं। वो आधी भी था पहले भी था आज भी और आने वाले समय में भी होगा लेकिन यह बोल चुके हैं सता आती जाती रहती आज किसी का राज है कल किसी का राज है इस बेशरम मीडिया को अगर लदाख नहीं दिखरा अगर रोर पर डुलता हुआ किसान नहीं दिखता मनी साब की वीडियो देखो किस हलीमी के साथ किस मुहबबत के साथ वो बैठे हुए कितने शांती पूर्ण डंग से वो अंचन पर बैठे हुए हैं और मांग क्या करें मांग तो देखो मांग कुछ नहीं आपने 2019 में अपने जो गोशना पत्र चुनाव गोशना पत्र था मैनिफ इस डूल जो है वो हम लागू करेंगे वही तो मांग कर रहे हैं क्या कर रहे हैं ओए भारत के मेडिया ओए तरस कर दिखा उन लोगों को माइनस टेंपरेचर में कैसे खुले आसमान के नीचे पानी और नम के सारे वो व्यक्ति पड़ा वो व्यक्ति जो कल तक तुम हीरो ब अंचन पर इस तरह से बैठी तो कुछ तो बात है उस मालिक से डर दिखा क्यों नहीं रहा लदाक तूं क्यों नहीं दिखाता मीडिया कि किस तरह किसान रोड पे बैठा हुआ है कैसे मनीपुर है